दोस्तों नमस्कार दोस्तों राजस्थान में जहां एक तरफ बीजेपी और कॉंग्रेस के बड़े नेताओं की गुट बाजी की चर्चाएं होती हैं वहीं दूसरी तरफ राजस्थान के जालोर जिले में आज एक अलग तस्वीर देखने को मिली राजस्थान के जालोर जिले के सांसर देवजी भाई पटेल के परिवार में एक साधी समारो था और इस साधी समारों में भाग लेने के लिए राजस्थान के पूर्व मुक्य मंतरी वसूंद्रा राजे शिंदिया ने सिर्कत की तो इसी साधी समारों में भाग लेने के लिए बीजेपी के परदेश अध्यक्ष सीपी जोसी भी आये थे दरसल ये दोनों नेता परदानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन के बाद कारिकरम के सोवे संस्क्राण कारिकरम में भी इन्हों ने भाग लिया सीपी जोसी ने इस कारिकरम में पत्मेडा में भाग लिया और वहीं वसुंद्र राजे सिंधिया ने इस परदानमंत्री नरंद्र मोधि के कारेकरम को देवजी भाई पटेल के घर एक बड़ी LED में आम जनता के बीच बैट कर सुना इस दोनों के यहां आगमन को लेकर ऐसी चर्चाएं की जा रही थी कि देवजी भाई पटेल के घर साधी समारों में भाग लेने के लिए दोनों निता एक साथ नहीं आएंगे चर्चायम राजनितिक गलियारों में ये भी थी कि वसुंद्रा राजे जब देवजी भाई पटेल के घर से निकल जाएंगे उसके बाद सीपी जोसी उनके घर आएंगे लेकिन वहाँ पर तस्वीर कुछ अलग ही नजर आई दरसल वसुंद्रा राजे सिंदिया साड़े दस बजे हेलिकॉप्टर से सांचोर पहुंच चुकी थी और उनके बाद वो देवजी भाई पटेल के घर पहुंची और 11 बजे परधान मंतरी नरेंदर मोदी के मन की बात कारिकरम को सुना वहीं दूसरी तरफ उससे साथ किलोमेटर दूर पत्मेडा में सीपी जोसी ने अलग से मन की बात कारिकरम को सुना और वहाँ पर भी लोगों की बीड सेकड़ों में थी जब वहसुंदरा राजे ने इस कारिकरम को सुनने के बाद उनके घर साधी समारों में भोजन किया उनके परिवार के लोगों से मुलाकात की तब सीपी जोसी किसी दूसरे कारिकरम के लिए उनकी पहले से कारिकरम पस्तावी था लेकिन सीपी जोसी उस कारिकरम को छोड़ कर देवजी भाई पटेल के घर पहुँच गए और जिस कमरे में वसुंद्र राजे सिंधिया अपने बेटे दुस्यंद सिंग के साथ बैटकर उनके परिवार के लोगों से मुलाकात कर रही थी सीपी जोसी भी उसी कमरे में गए औ और लेकिन उनके बेटे दुस्यंद सिंग सीपी जोसी के साथ लगातार बात चीट करते रहे और ये रासनितिक गलियार हमें माईने लगाय जा रहे हैं ऐसा बताया जा रहा है कि इस मुलाकात के माईने कुछ और हो सकते हैं दरसल वसुंद्र राजे ने इस कारेकरम के बाद मीडिया से भी बात नहीं की हलाकि मीडिया के लोग उनसे जानना चाहते थे कि करीब एक गंटे की आपकी और CP जोसी की जो मुलाकात हुई है वो किस तरीके की मुलाकात थी क्या ये मुलाकात राजनितिक थी क्योंकि इसी साल कुछ महीने बाद विदान सभा चुनाव होने हैं अब हमारे जितने भी दर्सक हैं जड़ा कमेंट करके ये भी बताएं कि इस मुलाकात को आप किस तरीके से देखते हैं क्या ये मुलाकात साधी समारों में महज एक मुलाकात थी या फिर राजनितिक रूप से भी या मुलाकात इस मुलाकात को